So hello everyone, welcome back to my new video. Friends, आज का हमारा टॉपिक है सर्वेक्षण। आज के हमारे इस वीडियो में हम सामाजिक सर्वेक्षण के प्रकारों के विषय में जानेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे कि ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल प्लेट कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिल सके। क्योंकि फ्रेंड्स, इस चैनल पर आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलर मिलती रहती हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी देरी के बढ़ते हैं वीडियो की ओर और, और जानते हैं सामाजिक सर्वेक्षणों के प्रकार के विषय में। जैसा कि प्रीवियस वीडियो में हमने जाना था कि सामाजिक सर्वेक्षण सामाजिक अनुसंधान की एक प्रमुख पद्धति है, जिसके द्वारा अनुसंधानकर्ता घटनास्थल पर जाकर उसका वैज्ञानिक रूप में अवलोकन करता है, मतलब घटनास्थल पर जाकर वहाँ की स्थितियों को देखता है, समझता है और उसके संबंध में जानकारियों को इकट्ठा करता है। आज के समय में सामाजिक सर्वेक्षणों का विषय क्षेत्र बहुत ही अधिक बड़ा हो गया है। सामाजिक सर्वेक्षणों के कितने प्रकार हैं ये ठीक प्रकार से नहीं कहा जा सकता, लेकिन इसके उद्देश्यों, विषय वस्तु, प्रकृति और समय अवधि के अनुसार सामाजिक सर्वेक्षणों का वर्गीकरण किया गया है। वेल्स ने सामाजिक सर्वेक्षणों को दो श्रेणियों में विभाजित किया है, जिसमें से पहला है प्रचार सर्वेक्षण और दूसरा है तथ्य संकलन सर्वेक्षण। प्रचार सर्वेक्षण वे सर्वेक्षण कहलाते हैं जिनका प्रयोग सामान्यतः सरकारी योजनाओं या फिर सरकार द्वारा बनाए गए सामाजिक विधानों का प्रचार करने के उद्देश्य से किया जाता है। सरल शब्दों में कहें तो प्रचार सर्वेक्षण का एकमात्र उद्देश्य यही होता है कि जनता में किसी बात के बारे में जागृति पैदा की जा सके, लोगों को किसी बात के बारे में जागरूक किया जा सके। जैसा कि इसके नाम से ही आपको पता चलता है, तथ्यों का संकलन करने के उद्देश्य से जो भी सर्वेक्षण किए जाते हैं वो तथ्य संकलन सर्वेक्षण कहलाते हैं। इस तरह के सर्वेक्षणों का एकमात्र उद्देश्य सामाजिक जीवन या फिर सामाजिक घटनाओं के बारे में तथ्यों का पता लगाना होता है, मतलब उनके बारे में जानकारियों को इकट्ठा करना होता है। अगर इस कार्य में वैज्ञानिक पद्धति का प्रयोग किया जाता है तब इसी तरह के सर्वेक्षण वैज्ञानिक सर्वेक्षण कहलाते हैं, और अगर वहीं तथ्यों के संकलन के आधार पर किसी समस्या का समाधान बताना हो तब ऐसे सर्वेक्षणों को ही हम व्यवहारिक सर्वेक्षण भी कहते हैं। न केवल इतना बल्कि सर्वेक्षणों की प्रकृति, उनके उद्देश्य और उनकी विषय वस्तु के आधार पर इनको चार भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें से पहला है जनगणना सर्वेक्षण, दूसरा है निदर्शन सर्वेक्षण, तीसरा है mulyankan sarvekshan और चौथा है मनोवृत्ति सर्वेक्षण। जनगणना सर्वेक्षण, इस प्रकार के जो भी सर्वेक्षण होते हैं वे संपूर्ण समाज या फिर संपूर्ण समुदाय की इकाइयों का अध्ययन करते हैं। भारत में दस वर्ष के बाद जो जनगणना होती है वो इसी प्रकार के सर्वेक्षण का ही एक उदाहरण है। इसके अलावा अगर हम बात करें निदर्शन सर्वेक्षण की, तो इस तरह के सर्वेक्षणों में संपूर्ण समाज या फिर समुदाय का अध्ययन नहीं किया जाता है, बल्कि उनका प्रतिनिधित्व करने वाली, उनको रिप्रेजेंट करने वाली इकाइयों का अध्ययन किया जाता है। आजकल के टाइम पर निदर्शन सर्वेक्षण का प्रयोग बहुत ही ज़्यादा किया जाता है। ज़्यादातर लोगों के द्वारा किए जाने वाले सर्वेक्षण निदर्शन पर ही आधारित होते हैं, जिसमें वे संपूर्ण समाज का अध्ययन न करके उनको रिप्रेजेंट करने वाली इकाइयों का अध्ययन करते हैं। इस प्रकार के सर्वेक्षण को हम कुछ इस तरह से समझ सकते हैं। मान लीजिए अगर आपको किसी स्कूल के बारे में पता करना है, ठीक है, स्कूल के अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती हैं, वहाँ के रूल क्या हैं, कैसी पढ़ाई होती है, इन सब के बारे में अगर आपको पता करना है तो इसको आप दो तरीके से पता कर सकते हैं। एक तो ये कि आप वहाँ के हर एक विद्यार्थी से बात करें, उसके बाद उस विद्यालय के बारे में पता लगाएं, और दूसरा ये कि आप वहाँ के स्टाफ मेंबर से बात करके इस स्कूल के बारे में पता कर सकते हैं। तो यहाँ पर निदर्शन सर्वेक्षण में हर एक छात्र से बात ना करके आप केवल और केवल उस स्कूल को रिप्रेजेंट करने वाले जो कुछ लोग होंगे, आप उनसे बातचीत करके ही स्कूल के बारे में पता कर लेंगे। इसके अलावा अगर हम बात करें mulyankan sarvekshan की, तो इस तरह के सर्वेक्षणों का उद्देश्य सामाजिक जीवन या फिर सामाजिक घटना के अलग-अलग पक्षों का मूल्यांकन करना होता है। इस प्रकार के सर्वेक्षणों में व्यक्ति किसी भी सामाजिक घटना या फिर सामाजिक जीवन के अलग-अलग पक्षों का मूल्यांकन करके घटना के विषय में पता लगाता है। वहीं अगर हम बात करें मनोवृत्ति सर्वेक्षण की, तो इस तरह के जो भी सर्वेक्षण होते हैं इनका उद्देश्य किसी भी समस्या या फिर घटना के बारे में लोगों की कैसी मनोवृत्ति है उसका पता लगाना होता है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर किसी भी स्थान पर कोई घटना घटी हुई है तो उस घटना के बारे में लोगों की क्या राय है, उसके बारे में उनके क्या विचार हैं, इस बात का पता लगाने के लिए मनोवृत्ति सर्वेक्षण का प्रयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थी जानकारी सामाजिक सर्वेक्षणों के प्रकार के विषय में। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में हम सामाजिक सर्वेक्षण की प्रकृति या फिर इसकी विशेषताओं के विषय में जानेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए नेक्स्ट वीडियो देखना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। फ्रेंड्स, वीडियो में दी गई जानकारी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा, जिससे कि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। अगर चैनल पर नए हैं आप तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल प्लेट कर दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोस की अपडेट्स मिल सके। क्योंकि फ्रेंड्स, इस चैनल पर आपको इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस रेगुलर मिलती रहती हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।